हाई गाईज मैं लेक आई हूँ आपके लिए लेटस न्यूस प्लीज चैनल सस्क्राइब कर लेना देखे पारस चाबडा करना क्या चा रहे हैं कल उन्होंने ये मीम शेयर किया अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर ये काफी फेमस मीम और काफी पुराना है देख इसमें है क्या सिधार्ट की पिक पर लिखा है भाई गल्फ्रेंड को गिफ्ट देना है कोई आईडिया दो फिर पारस की पिक पर लिखा है लड़की कैसी है फिर सिधार्ट की पिक पर लिखा है लड़की तो बहुत खूब सूरत है फिर पारस की पर लिखा है मेरा नंबर दे दे क्या है भाई ये ऐसे पिक तो आप टीनेज बच्चे भी यूज नहीं करते हैं आप तो इतने मैच्चोर इनसान हो और आप किसके लिए यूज कर रहे हो किसके साथ यूज कर रहे हो अगर कोई आपका इतना अच्छा फ्रेंड है जिसके साथ आप ये सब कर सकते हो या उसकी लैग पूच कर सकते हो या मस्ति मजाग कर सकते हो तो उसके साथ करू कि सुझार्ण केसाथ आपके ऐसी कोई बॉंडिंग मुझे हमें नजर नहीं आती बिक बॉस के बाद इनफेक्ट बिग बॉस के लास्ट वीक में सिधार्ट ने आपको ये बस ये कहा था कि मैं रिटरंड कर रहा हूं जब आपको बचाया था फ्रेंड तक नहीं बोला था और आप टार्गेट किसको करना चाह रहे हो सिधार्ट को या शेहणाज को लगातार ये चीज़े हो रही हैं आप लगातार अपने इंटर्वियू में लगातार इन दोनों का नाम लेते हैं कि अपनी साइट से कंसी नहीं दे रहे हैं सब्से बड़ी बात यह है सिधार तो शेहनाश को यह नहीं करते हैं इन चीज़ों पर और यह सब हो क्यों रहा है तोनरे के सिशारा यह और किसका का रहा है पारस और महेरा का स्वाम आ अच्छी बात है आप गाम करिए हो सकता है आपको abuse करें कुछ बोलें फिर आप कहेंगे कि उनके फैंस ऐसे हैं ऐसा करते हैं ऐसा करते हैं तो एक मतलब कोई सिधार्थ का नाम लेकिस शेहनास को टर्गेट कर रहा है कभी शेहनास का नाम लेकिस इधार्थ को टर्गेट कर रहा है यही चल रहा है बस thank you guys मैं बस इतना ही बोलना चाहूंगी बोलने को बहुत कुछ